पिछले एपिसोड में हमने देखा कि यार ऐश और लियोन बुरी तरीके से डिसअपॉइंट हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पता चलता है कि मिथिकल अलाउड नहीं है और वो हुपा जो कि एक मिथिकल है उसी को लेके आए हैं। तो वो लोग समझते हैं कि वो अब निकल चुके हैं। लेकिन पोकेमॉन मास्टर उनको एक सरप्राइज़ देते हैं कि हो का जो पंख सेरेमनी के टाइम उसने ऐश को दिया था, उसकी वजह से ऐश और लियोन आगे वाले राउंड में जा सकते हैं। वो स्पेशल है बेसिकली इस टूर्नामेंट के लिए और वो लोग आगे चले जाते हैं। और यार शाम के टाइम पे ऐश को हो भी दिखता है आसमान में जो कि उससे मिलने आया था और ऐश उसको thank you बोलता है और यार ऐश बहुत ज़्यादा खुश था कि अब वो सेमीफाइनल में जा सकता है। अब आगे। अब यार ऐश ऐसे ही रैंडम कुछ टाइम पास कर रहा होता है और तभी मिस्टी और ब्रॉक ऐश के पास आते हैं और कहते हैं कि शायद अभी कल का चार्ट लग चुका होगा, तुम जाके देख सकते हो तुम्हारा मैच किसके साथ में है कल। और यार ऐश एकदम एक्साइटेड होकर देखने चला जाता है, लेकिन यार वो पूरा चार्ट देखने के बाद ऐश डिसअपॉइंट होता है क्योंकि पहले दिन उसका कोई भी मैच था ही नहीं। ऐश का मैच परसों था तो ऐश को यार अभी बीच में एक दिन रुकना पड़ता है। और यार यहाँ पे ऐश देखता है कि लियोन का मैच है तो ऐश लियोन के पास जाता है और उससे बोलता है कि कल के लिए बेस्ट ऑफ़ लक तुम्हें ही जीतना है ताकि तुम आगे आओ और मेरे से भी बैटल करो। और लियोन भी कहता है कि हाँ मैं पक्का कल नहीं हारने वाला। और यार यहाँ पे ऐश और लियोन हाथ मिलाते हैं और चले जाते हैं। अब यार अगला दिन हो जाता है और आज ऐश का कोई भी मैच था नहीं तो ऐश सोच रहा था कि आज का दिन वो कैसे बिताए। और ट्रेनिंग भी उसने अच्छी खासी कर रखी थी तो उसका वापस ट्रेनिंग करने का कुछ मूड नहीं था अकेले अकेले, इसीलिए वो सोचता है कि अब क्या करूँ। और तभी एकदम से यार सामने से ऐश के सारे पुराने राइवल और दोस्त आते हैं। ऐश के वहाँ पे यार पॉल, अलान ये सब दोस्त थे और वो सब ऐश को देख के बोलते हैं कि ऐश हमें पता है कि आज तुम्हारा कोई भी मैच नहीं है, तो क्यों ना तुम आज हमारे साथ टाइम स्पेंड करो, हमारे साथ ट्रेनिंग करो। ऐश एकदम खुश हो जाता है और कहता है कि मैं सोच ही रहा था कि मैं अकेले अकेले करूं क्या, मैं बहुत बोर हो रहा था, अच्छा है तुम सब लोग आ गए, आज हम सब मिलके मज़े करते हैं। अब यार वो सब लोग आके एक पार्क में बैठ जाते हैं और ऐश सबसे पूछने लगता है कि तुम्हारी ज़िंदगी में अभी क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, क्या कर रहे हो तुम अभी बेसिकली। और यार ऐश सबसे पहले पॉल से पूछता है। पॉल बताता है कि मुझे बैटल अब पहले से और भी ज़्यादा पसंद आने लग गई है, जब से मैंने अपने पोकेमॉन्स को प्यार करना शुरू कर दिया है, उन पे मैंने सख्ती रखना छोड़ दिया है, तब से मुझे पोकेमॉन्स और पोकेमॉन बैटल से और भी ज़्यादा प्यार हो चुका है। तो अभी मेरा सपना बस ये है कि मैं एक फ्रंटियर ब्रेन बनना चाहता हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा पावरफुल फ्रंटियर ब्रेन बनना है, तो मेरा अभी यही सपना है और मैं इसी को पूरा करने वाला हूँ, क्योंकि अगले महीने मेरी ब्रैंडन के साथ बैटल है, जिसमें अगर मैं जीत गया तो मैं फ्रंटियर ब्रेन ज़रूर बन जाऊँगा। ऐश कहता है कि वाह, ये तो सुनने में बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है, अगले महीने तो मैं फ्री हो जाऊँगा शायद से, तो मैं तब देखने के लिए ज़रूर आऊँगा। और पॉल कहता है कि हाँ, अगर तुम आओगे तो और भी मज़ा आएगा। अब यार ऐश अलान से पूछता है कि तुम्हारा क्या चल रहा है, तुम्हारा अभी क्या सपना है। और अलान बताता है कि मेरा सपना है अब एक ग्रैंड स्लैम चैंपियन बनने का। ऐश पूछता है कि ये क्या होता है, तो मैंने कभी सुना नहीं। और यार अलान बताता है कि एक्चुअली ये तब बनते हैं जब तुम सारी की सारी लीग की ट्रॉफी जीत लेते हो। मैंने ऑलरेडी कालोस वाली लीग की ट्रॉफी जीती थी तुम्हारे सामने ही, उसके बाद मैंने यूनोवा वाली ट्रॉफी भी जीत ली थी। अब बस मुझे थोड़ी बहुत लीग और जीतनी है, उसके बाद मैं बन जाऊँगा ग्रैंड स्लैम चैंपियन। तो हाँ, मेरा सपना यही है अभी फिलहाल। ऐश कहता है कि वाह, ये तो काफ़ी मज़ेदार लगता है।
अब यार ऐश ऐसे ही एक एक करके उन सबसे पूछने लग जाता है और सभी यार अपनी ज़िंदगी के बारे में बता रहे होते हैं कि अभी उनका गोल क्या है, वो लोग क्या अचीव करना चाह रहे हैं, ये सब वो लोग बताने लगते हैं। और तभी यार सब में से गैरी उठ के ऐश से बोलता है कि ऐश, बहुत टाइम हो गया हम लोगों ने वापस से कोई बैटल नहीं करी, तो मैं चाहता हूँ तुम मेरे साथ एक बैटल करो, वैसे भी कल तुम्हारा मैच है तो मैं चाहता हूँ तुम्हारी प्रैक्टिस भी हो जाए। ऐश कहता है कि ये तो सुनने में ही बहुत मज़ेदार लगता है, ये तो मैं पक्का करूँगा। और तभी यार पॉल, अलान, बाकी सारे भी ऐश के जितने राइवल्स और दोस्त थे वो कहते हैं कि तुमने बैटल तो हमारे साथ भी ज़्यादा नहीं करी अब बहुत टाइम से, तो क्यों ना हमारे साथ भी बैटल करो, आज ऐसा करो तुम सबसे एक प्रैक्टिस बैटल कर लो ताकि कल के लिए तुम रेडी हो जाओ। ऐश कहता है कि वाह इतनी सारी बैटल, ठीक है मज़ा आने वाला है। और ऐश सबसे पहले गैरी से बैटल करता है। अब यार गैरी तुरंत ही ब्लास्टोइस को चुनता है और ऐश अपने साइड से निकालता है पिकाचू को, लेकिन तभी गैरी कहता है कि नहीं ऐश, पिकाचू नहीं, तुम जोटो लीग भूल गए, वहां पे चारिज़ार्ड वर्सेस ब्लास्टोइस की जो मैच हुई थी उसी को आज वापस से करते हैं। और ऐश फिर तुरंत ही चारिज़ार्ड को भेजता है। चारिज़ार्ड स्टार्ट करता है अपने मेगा पंच के साथ में, लेकिन यहाँ ब्लास्टोइस रेडी था और वो सीधा अपने शेल के अंदर चला जाता है, जिससे कि जैसे ही यार मेगा पंच यहाँ पे लगता है ब्लास्टोइस के शेल को, तो ब्लास्टोइस को तो कुछ नहीं होता, लेकिन चारिज़ार्ड को खुद ही बहुत ज़्यादा दर्द होता है, उसका शेल इतना ज़्यादा कड़क था इसकी वजह से। गैरी कहता है यही मौका है ब्लास्टोइस, जल्दी निकलो और सीधा हाइड्रो पंप, और ब्लास्टोइस सीधा अपने शेल से बाहर आता है और चारिज़ार्ड के मुंह पर ही हाइड्रो पंप मार देता है, जिसकी वजह से चारिज़ार्ड को यार बहुत ही तगड़ा वाला डैमेज होता है। ऐश कहता है कि चलो बहुत हो गया चारिज़ार्ड, अब हमें भी ज़रा अपने फॉर्म में आना होगा। और अब चारिज़ार्ड वापस से यार एक मेगा पंच मारने जाता है, लेकिन ब्लास्टोइस वापस सेम ट्रिक यूज करता है, वो शेल के अंदर चले जाता है और इस बार चारिज़ार्ड यार वापस से मार देता है मेगा पंच। और इस बार यार चारिज़ार्ड को मेगा पंच की वजह से उतना भी दर्द नहीं होता, क्योंकि इस बार उसने जानबूझ के ही मारा था अच्छे से। और यार ब्लास्टोइस पे जैसे ही शेल से बाहर आता है हाइड्रो पंप के लिए, इस बार चारिज़ार्ड वहीं पे खड़ा था और वो एक और मेगा पंच मारता है सीधा यार इस बार ब्लास्टोइस के मुंह पे, और ब्लास्टोइस को एक तगड़ा हिट होता है। ऐश कहता है चलो साइस्मिक टॉस, और ऐश का चारिज़ार्ड है वो सीधा यार ब्लास्टोइस को उठा लेता है और साइस्मिक टॉस करके पटक देता है। और इसी के बाद हम लोग देखते हैं कि ब्लास्टोइस हो जाता है फेंट। अब यार वहां से अलान उठ के आता है और कहता है कि अब मेरी बारी है, फिर हम लोग भी वही सेम बैटल करेंगे। और यार अलान इसलिए अपने निकालता है चारिज़ार्ड को और ऐश फिर निकालता है ग्रेनिंजा को, क्योंकि वो लोग भी अब अपनी बैटल रिक्रिएट करने वाले थे। और अलान सीधा चारिज़ार्ड को मेगा इवॉल्व कर लेता है और यहाँ पे ऐश भी रेडी था और ग्रेनिंजा को बॉन्ड इवॉल्व कर लेता है। ग्रेनिंजा सीधा वाटर शुरिकेन मारता है चारिज़ार्ड पे, लेकिन वहां से जो यार मेगा चारिज़ार्ड एक्स है वो हवा में उड़ के अटैक से बचता है और अपने साइड से सीधा एक फ्लेम थ्रोअर मारता है ग्रेनिंजा पे, लेकिन ग्रेनिंजा भी रेडी था और वो स्मोक स्क्रीन करके अटैक से बच जाता है। और ग्रेनिंजा सीधा एकदम से कहीं हवा में से आता है और एरियल एस मार देता है चारिज़ार्ड पे, और ये चारिज़ार्ड पे सीधा हिट होता है और उसको बहुत डैमेज कर जाता है। ऐश कहता है अभी ग्रेनिंजा खत्म कर दो, और अब ग्रेनिंजा अपनी स्पीड दिखाते हुए यार अपने बहुत सारे फॉर्म बना लेता है डबल टीम की मदद से, और हर एक से बुरी तरीके से घूंसे और लात मारने लग जाता है चारिज़ार्ड पे, यहाँ से वहां वो बुरी तरीके से उसको मार रहा था। और एंड में ग्रेनिंजा तुरंत ही जाइंट वाटर शुरिकेन का यूज करता है और यार इसी के साथ वो चारिज़ार्ड को खत्म कर देता है, यानी कि चारिज़ार्ड का एक मूव भी उस पर नहीं लग पाता। और अलान समझ जाता है कि अब वो ऐश के टक्कर का बिल्कुल भी नहीं रहा है इस टाइम पे।
अब यार पॉल आ जाता है और पॉल निकालता है यार यहाँ पे सीधा अपने इलेक्टिवायर को और ऐश भी रेडी हो जाता है और वो भेजता है इस बार अपने पिकाचू को। पिकाचू सीधा आयरन टेल के साथ में स्टार्ट करता है, लेकिन वहां से इलेक्टिवायर पकड़ लेता है आयरन टेल को और सीधा थंडरबोल्ट मार देता है। लेकिन पिकाचू को थंडरबोल्ट से कुछ भी नहीं होता, वो उल्टा और चार्ज हो जाता है और वो घुमा के एक आयरन टेल मार देता है यार फिर यहाँ पे इलेक्टिवायर पे। अब एक तरफ से इलेक्टिवायर वापस से थंडरबोल्ट मारता है और पिकाचू भी जवाब में थंडरबोल्ट ही मारता है। और ऐश और पॉल को यहाँ पे पता था कि डैमेज अब उसी को होने वाला है जिसकी यार जो बिजली है वो ज़्यादा पावरफुल होगी, जिसका थंडरबोल्ट ज़्यादा पावरफुल होगा। दोनों ही अपनी पूरी जान लगा देते हैं, इलेक्टिवायर और पिकाचू अपना बेस्ट दे रहे थे, अपना सबसे पावरफुल थंडरबोल्ट वो लोग मार रहे थे। और यहाँ पे कुछ देर के बाद यार जो झटका लगता है वो लगता है सीधा इलेक्टिवायर को और वो पीछे चला जाता है। और ऐश बोलता है चलो खत्म करने का वक्त आ चुका है, वोल्ट टैकल। और पिकाचू यहाँ भाग के जाता है और बहुत पावरफुल सा वोल्ट टैकल मारता है और यार वो टकराने के बाद ही ब्लास्ट हो जाता है वहां पे एकदम। और हमें पता चलता है कि इलेक्टिवायर लड़ नहीं सकता, वो फेंट हो चुका है। और यार ऐश यहाँ पे स्माइल करता है और पॉल समझ जाता है कि अब वो भी हार चुका है। और वो सब ऐश की तारीफ करने लग जाते हैं कि तो अब तो तुम कुछ ज़्यादा ही पावरफुल बन चुके हो, अब तो बहुत ज़्यादा पावरफुल तुम बन गए हो। और यार ऐश उन सबसे thank you बोलता है कि मेरी अच्छी ट्रेनिंग हो गई, अब मैं कल के लिए रेडी हूँ। और यहीं पे ये एपिसोड एंड हो जाता है। अगर पसंद आया तो लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबा देना ताकि नई वीडियो जैसे ही आए तुमको नोटिफिकेशन जरूर मिल जाए। बाकी हमें मिलूंगा ऐसे किसी और नई वीडियो के साथ, टिल then good bye.